एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि मिल्क थिसल के अर्क या एक्सट्रैक्ट से बनाया जाता है और ये लीवर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। ये क्या है और ये क्या कैसे काम करता है और ये हमें लेना क्यों जरूरी है, इस सब के बारे में आज पूरे सेशन में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले लीवर पेट के दाहिनी ओर होता है। ये हमारे पेट के दाहिनी तरफ पसलियों के ठीक नीचे होता है। इसका वजन 1 से 1.5 किलोग्राम होता है। हमारे पूरे शरीर में ये दूसरा सबसे बड़ा अंग होता है। ये लाल भूरे रंग का होता है और ये हमारे शरीर के 500 छोटे बड़े काम करता है। जैसे कि ये पित्त को उत्सर्जित करता है, पित्त बनाता है, जो कि हमारे भोजन को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटकर पचने में मदद करता है। इसके बाद 1.5 लीटर जो ब्लड होता है वो हर मिनट हमारे लीवर से गुजरता है और फिर हमारे ब्लड में मौजूद जो भी खराब सेल्स होते हैं या फिर पैथोजेंस होते हैं उसको डिटॉक्सिफाई करके लीवर हमारे बॉडी से बाहर करता है। लीवर जो हम खाना खाते हैं, जो उससे एनर्जी बनती है, उसको ग्लाइकोजन के रूप में इकट्ठा करके रखता है और जो लंबे समय तक अगर हम खाना नहीं लेते हैं फिर भी हमारा शरीर को वर्क करने में मदद करता है। लीवर एस्ट्रोजन और थायरोक्सिन नामक हार्मोन्स का निर्माण करता है। लीवर जो ब्लड में अमीनो एसिड के मात्रा को बैलेंस करता है। अमीनो एसिड प्रोटीन का एक प्रकार होता है जो हमारे सेल्स के, हमारी बॉडी सेल्स के निर्माण में काम आता है। ये एंटीबायोटिक और अल्कोहल की मात्रा, एंटीबायोटिक या अल्कोहल की मात्रा अधिक हो जाने पर इसको बैलेंस करने का काम भी लीवर करता है। हालांकि इसकी एक सीमित मात्रा होती है, इससे ज़्यादा होने पर लीवर डैमेज होता है। और हमारा जो लीवर है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और विटामिन्स को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर उसको एक्सट्रैक्ट करता है और वो हमारे शरीर के लिए इस्तेमाल हो सके इस रूप में उसको बनाता है। तो इस तरह से करके हमारा लीवर 500 छोटे बड़े काम करता है। और अब हम बात करेंगे कि लीवर से संबंधित रोग कौन कौन से होते हैं। इसमें सबसे पहले आता है fatty liver disease. Fatty liver मतलब लीवर का फैट बढ़ना।
आमतौर पे लीवर में कुछ मात्रा में फैट रहता है और वो एक्सट्रैक्ट करता है, तभी वो हमें एनर्जी दे पाता है। लेकिन उस मात्रा से ज़्यादा होने पर, अगर उस मात्रा से 5% या 10% भी ज़्यादा बढ़ जाता है फैट, तो ये फिर खतरे की घंटी होती है और फिर ये हमको अलग अलग तरीके से प्रॉब्लम देता है। और जैसे हमारा वेट बढ़ना, पाँव में सूजन, इस तरीके से करके Fatty Liver प्रॉब्लम दे सकता है। फिर इसके बाद होता है liver cancer, hepatitis, liver inflammation यानी कि लीवर में सूजन, Liver Serosis मतलब लीवर के सेल्स का खराब होना और इस मात्रा में खराब होना कि वो फिर रिपेयर नहीं हो पाता, उसको टाइम बहुत लगता है, पीलिया है। तो ये सभी प्रॉब्लम्स हैं जो आजकल लीवर से के लिए देखने में कॉमनली देखने में मिल रही हैं। इसमें से जो हेपेटाइटिस है वो आमतौर पे 4 तरीके का होता है, लेकिन इसमें से हेपेटाइटिस ए है और हेपेटाइटिस ई है, जिसे जो उतने खतरनाक नहीं है, जो कि खाने से, प्रदूषित खाने से या पानी से फैलता है और उसे बहुत जल्दी बहुत आसानी से काबू पाया जा सकता है। लेकिन इसके बाद जो बी और सी है, हालांकि सी के लिए भी अगर टाइम से पता चल जाता है तो कुछ दवाइयाँ हैं बाजार में मौजूद, जिसे डॉक्टर की सलाह से उपयोग करके हम ठीक हो सकते हैं। लेकिन हेपेटाइटिस बी जो है वो बहुत खतरनाक होता है। इसमें संक्रमित खून, जब एक व्यक्ति का संक्रमित खून किसी दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता है, उसे खून में मिलता है, तब हेपेटाइटिस बी की संभावना बढ़ जाती है। अब इसके कारण देखते हैं। लीवर से संबंधित रोग होने के कई कारण हैं, जिसमें सबसे पहला है अनुपयुक्त भोजन। आप आज के समय में हम चाहे फास्ट फूड या जंक फूड ले रहे हैं या नॉर्मल भोजन कर रहे हैं, घर में बना हुआ खाना खा रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा तेल मसाले वाला भोजन कर रहे हैं या नॉर्मल भोजन कर रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा मांसाहारी भोजन करते हैं या शाकाहारी भोजन करते हैं, लगभग सभी खाने में कुछ ना कुछ मात्रा में केमिकल होता है। उगाने से लेकर पकाने तक में कुछ ना कुछ केमिकल होता है, जिसमें से ज़्यादातर चीज़ों को लीवर एक्सट्रैक्ट करके बाहर निकाल देता है, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें होती हैं जो वहाँ पर इकट्ठा होती रहती हैं और वो लीवर को नुकसान पहुंचाती हैं। अनुपयुक्त जीवन शैली, ज़्यादा तनाव, वो कहीं ना कहीं हमारे हार्मोन्स को डिसबैलेंस करता है और वो लीवर को प्रॉब्लम करता है।
चाहे आप किसी वजह से तनाव ले रहे हो, और आज एक वर्चुअल दुनिया है जिसके कारण हमें और भी ज़्यादा परेशानियां पैदा हो रही हैं। इसके बाद अल्कोहल जैसे कि हमने अभी बात की कि अल्कोहल जब हम पीते हैं, लेते हैं, कंज्यूम करते हैं, तो वो लीवर उसे बैलेंस करने का काम करता है, लेकिन ये एक सीमित मात्रा तक होता है। एक सीमित मात्रा तक अल्कोहल उसे लीवर अल्कोहल को एब्जॉर्ब करता है, उसको प्रोसेस करता है और उसमें से जो खराब चीजें होती हैं वो बाहर निकालता है। लेकिन लीवर एक स्पंज की तरह काम करता है। अगर हम लीवर के बारे में सोचें तो एक बड़ा स्पंज है जो चीजों को अपने अंदर अवशोषित करता है। वो कुछ समय तक, कुछ मात्रा तक अल्कोहल को अपने अंदर अवशोषित करता है और उसके बाद जो अल्कोहल को वो अवशोषित नहीं कर पाता है वो सब कहीं ना कहीं हमें हमारे शरीर के बाकी हिस्सों को फिर बाकी हिस्सों तक पहुंचता है। अगर अल्कोहल की हमने इतनी ज़्यादा मात्रा ले ली कि उसे लीवर ने एक्सट्रैक्ट नहीं किया या उसे एब्जॉर्ब नहीं किया, तो वो बाकी का बचा हुआ हिस्सा कहीं ना कहीं वो छोटे छोटे पार्ट्स में या उसके छोटे छोटे उसे केमिकल जो होते हैं वो हमारे दिमाग तक पहुंचते हैं और वो फिर हमारे दिमाग को काम करना बंद करते हैं या फिर हमारे दिमाग को जिस तरीके से काम करना चाहिए उसकी प्रक्रिया में बाधा डालते हैं, जिसकी वजह से आपने देखा होगा कि लोगों को लगता है बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं पीने के बाद, मतलब उन्हें नशा चढ़ता है, वो चीज़ों को पहचान नहीं पाते हैं, सही तरीके से बिहेव नहीं करते हैं। और सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ ये दिमाग तक होता है, और भी हिस्सों को फिर ये धीरे धीरे डैमेज करने लगता है। इसके बाद है तनाव। जैसा कि हमने अभी बात की, तनाव होने की वजह से आपको तुरंत पता न चले ना चले, लेकिन ये हार्मोनल डिसबैलेंस का कारण बनता है तनाव। और उसकी वजह से कई बार हमें ऐसा फील होता है कि हमारे शरीर में कहीं तकलीफ है। कई बार आप जब ज़्यादा दुख में या ज़्यादा चिंता में होते हैं तो आपको ऐसा लगता है शरीर में कहीं पर, शरीर में पीठ में या फिर और जगहों पर कहीं पेन हो रहा है। हालांकि ऐसा हो नहीं रहा है, लेकिन आपको ऐसा फील होता है। वो कहीं ना कहीं हार्मोनल डिसबैलेंस और फिर तनाव में हमारे सेल का जो डैमेज है वो तेज हो जाता है। हमारे सेल्स हर दिन बनते हैं, हर दिन मरते हैं, लेकिन अगर आप हेल्दी चीज़ें अपनाते हैं, हेल्दी रूटीन रखते हैं, खुश रहते हैं, तो ये कुछ मात्रा इसकी मात्रा में कुछ कमी होती है। लेकिन जब आप तनाव में रहते हैं, आप अपने केयर नहीं करते हैं, तो ये बढ़ जाता है और इस वजह से कहीं ना कहीं हमें हमारे शरीर में इन्फ्लेमेशन महसूस होती है। इन्फ्लेमेशन यानी सूजन या तकलीफ महसूस होती है। और हमारा, आपको पता है, इम्यून सिस्टम बहुत तेज है। आपको कहीं भी तकलीफ महसूस होती है वहां पर वो पहुंच जाता है इलाज करने या फिर प्रॉब्लम के कारण को खत्म करने। और अगर वो नहीं मिलता है तो आपके सही सेल को ही वो डैमेज कर देता है।
तो इस तरह से तनाव के कारण भी हमारे लीवर को प्रॉब्लम होने का खतरा रहता है। इसके बाद है ड्रग्स। तो इसमें दोनों तरह की आप ड्रग्स मान के चलिए, आप जो दवाइयाँ लेते हैं, कई बार आपने देखा होगा आप बीमारी में हैं, किसी बीमारी का इलाज करा रहे हैं, लेकिन उस बीमारी ने आपको एक बीमारी को ठीक किया लेकिन आपकी दूसरी बीमारी तैयार हो गई। तो बहुत ज़्यादा हार्ड दवाइयाँ यदि बहुत ज़्यादा हार्ड होती हैं या फिर आपके बॉडी को सूट नहीं करती हैं तो कहीं ना कहीं वो लीवर डैमेज का कारण बनती हैं। जिस तरीके से अल्कोहल हमारे लीवर को डैमेज करता है, उसी तरीके से एंटीबायोटिक भी बहुत ज़्यादा मात्रा में लेने पर वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी को डैमेज, हमारे लीवर को डैमेज करता है, क्योंकि एंटीबायोटिक का भी सेम सिस्टम है, एक मात्रा में लीवर उसे बैलेंस करता है, लेकिन अगर मात्रा ज़्यादा हो जाती है या बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक हार्ड है, आपके शरीर को सूट नहीं किया, तो लीवर डैमेज का कारण बनता है। इसी तरीके से ड्रग्स, जैसे कि हमने अभी हेपेटाइटिस बी की बात की कि वो संक्रमित खून से फैलता है। कई लोग जो नशे के इंजेक्शन लेते हैं, एक बंदे ने लिया फिर उसी इंजेक्शन से दूसरे ने लिया, क्योंकि हॉस्पिटल में आजकल अलग सिरिंज, हर एक व्यक्ति के लिए एक अलग सिरिंज यूज होती है, लेकिन जो नशा करते हैं वो ये चीज़ नहीं ध्यान देते हैं। तो एक व्यक्ति ने सिरिंज से नशा लिया, फिर दूसरे ने लिया, तीसरे ने लिया, इस तरीके से करके अगर एक व्यक्ति का भी खून संक्रमित है तो वो कहीं ना कहीं हेपेटाइटिस बी का कारण बनता है। और ड्रग्स जब कोई व्यक्ति लेता है तो बिल्कुल सेम अल्कोहल की तरह जितना हमारा लीवर एब्जॉर्ब कर सकता है उसे एब्जॉर्ब करके उसे हमारे शरीर से बाहर निकाल सकता है, उतना निकाल देता है, लेकिन उसके बाद का जो हिस्सा बचता है हमारे शरीर में वो कहीं ना कहीं हम लीवर को भी डैमेज करता है और शरीर के बाकी अंगों को भी वो कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाता है। इसके बाद एक और बड़ा रीजन है जो महिलाओं में देखने को मिलता है, वो है अनियमित इर्रेगुलर मेंस्ट्रुअल पीरियड या लॉन्ग मेंस्ट्रुअल पीरियड, यानी कि अनियमित मासिक धर्म या लंबा मासिक धर्म। जब माहवारी होती है तो वो रेगुलर टाइम पे नहीं होती है, या फिर कभी कभी वो लंबा खींचती है, और ख़ास तौर से ये 30 से ज़्यादा की उम्र की महिलाओं में देखा गया है। तो सियोल में एक सर्वे हुआ, एक रिसर्च हुआ, वैज्ञानिकों का एक टीम साउथ कोरिया में रिसर्च किया और लगभग 3000 औरतों पे रिसर्च हुआ है, और कुछ 30 से कम की भी थी और ज़्यादातर 30 से बड़ी महिलाएं थी उसमें 30 साल की उम्र से। और उनमें जो रिसर्च हुआ है उसके मुताबिक ये पाया गया है कि जिनका पीरियड सही टाइम पे होता है और जो रेगुलर उनका टाइम है उसी टाइम तक रहता है, उसके मुकाबले जिन महिलाओं का पीरियड अनियमित है, मतलब टाइम फिक्स नहीं है, कभी भी कभी जल्दी कभी लेट से होता है, या फिर जिनका पीरियड लंबा चलता है, उनमें liver problem, fatty liver disease होने के चांसेस 49% ज़्यादा होते हैं।
तो ये कारण थे लीवर से संबंधित रोगों के होने का। अब हम बात करते हैं आज के कंडीशन की। दुनिया भर में लगभग 2 मिलियन मौतें हर वर्ष लीवर से संबंधित रोगों से होती हैं, जिसमें से 1 मिलियन मौतें सिरोसिस के कारण होती हैं और 1 मिलियन मौतें हेपेटाइटिस संक्रमण के कारण। दुनिया भर में Liver Serosis 11वीं सबसे घातक बीमारी है और लीवर कैंसर 16वीं। दुनिया भर में लगभग 2 बिलियन लोग अल्कोहल का सेवन करते हैं और इसमें से 75 मिलियन लोग अल्कोहल संबंधित डिसऑर्डर से पीड़ित हैं। लगभग 2 मिलियन वयस्क एडल्ट्स मोटापे से ग्रसित हैं और 400 मिलियन से भी ज्यादा लोग डायबिटीज से पीड़ित हैं। हेपेटाइटिस इन्फेक्शन के कारण के अलावा जो दवाओं के कारण लीवर इंजरी हो रही है उसकी संख्या दिनों दिन बढ़ रही है। और आज दुनिया में लीवर ट्रांसप्लांट दुनिया का सबसे ज्यादा होने वाला अंग प्रत्यारोपण है, यानी ऑर्गन ट्रांसप्लांट है। तो ये आज ये वर्तमान स्थिति है और इस स्थिति से निपटने का सिर्फ एक तरीका है कि हम अपना ख्याल खुद रखें और इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि हम समय समय पर अपना चेकअप करवाएं। अभी 19 तारीख को, 19 अप्रैल को 2023 को वर्ल्ड लीवर डे मनाया गया और इस बार का थीम था be vigilant to regular liver checkup, fatty liver can affect anyone. 19 अप्रैल को दुनिया भर में वर्ल्ड लीवर डे मनाया जाता है, हर साल मनाया जाता है और इसका उद्देश्य है कि लीवर से संबंधित रोगों के प्रति लोगों को जागरूक किया जाए। और इस बार का थीम था be vigilant do regular liver checkup, fatty liver can affect anyone, यानी कि जागरूक बने, नियमित रूप से अपने लीवर का चेकअप करवाएं और Fatty Liver किसी को भी अफेक्ट कर सकता है, चाहे आप अल्कोहल पीते हो या ना पीते हो। Fatty Liver किसी को भी डिजीज किसी को भी हो सकता है। ये Fatty Liver डिजीज बने इससे पहले आप अपना लीवर चेकअप कराएं, हेल्दी फूड खाएं और साथ ही साथ हम जिस प्रोडक्ट की आज बात करने वाले हैं उसको लेते रहें। तो हम आज बात कर रहे हैं मिल्क थिसल की, क्यों लेना चाहिए ये हमने अभी बात कर ली। लीवर को हेल्दी रखने के लिए और लीवर से संबंधित क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या हो सकती हैं, उसके बारे में हमने जाना। अब हम इस प्रोडक्ट की बात करेंगे, ये हमें कैसे उससे मदद कर देगी, इस स्थिति में कैसे मदद करेगा। तो Atomy Milk Thistle बना है मिल्क थिसल के अर्थ से। मिल्क थिसल को हिंदी में दूध पात्र कहते हैं। शायद इसका जो ये देखने में एक लोटे की तरह दिखता है इसलिए, और ये एक हेल्थ फूड है, ये एक हेल्थ सप्लीमेंट है, ये दवा नहीं है, हेल्थ सप्लीमेंट है। और हेल्थ सप्लीमेंट का काम, जैसे कि हमने अक्सर बात की है, हेल्थ सप्लीमेंट का काम बीमारी ठीक करना नहीं होता है। हेल्थ सप्लीमेंट का काम होता है आपके शरीर में जो कमी है, चाहे वो पोषण की कमी हो, जनरली इसे फूड सप्लीमेंट पोषण की कमी को पूरा करते हैं, और हेल्थ सप्लीमेंट जो होते हैं आपके शरीर की किसी विशेष कमी को पूरा करने में मदद करते हैं। तो आमतौर पे ये होता है कि अगर आपके शरीर में कोई कमी है या आपके कोई अंग में कोई फंक्शन में कोई विटामिन या कोई प्रोटीन की कमी है, अगर हमने उसे अपने शरीर में ले लिया तो आमतौर पर वो प्रॉब्लम ठीक हो जाती है और ये हेल्थ सप्लीमेंट का काम होता है। दवाइयाँ तात्कालिक समाधान के लिए होती हैं, दवाइयाँ तात्कालिक समाधान के लिए होती हैं। आपको बुखार है, आपने दवाई ली, बीमारी ठीक हो गई, लेकिन हमें बीमारी कम से कम हो तो इसके लिए जाहिर है हमारा अंदर का सिस्टम ठीक होना चाहिए, या बीमारी हो तो जल्दी ठीक हो जाए, इसके लिए हमारे अंदर का सिस्टम ठीक होना चाहिए। इसके लिए हमें अच्छा खाना, और जैसा कि हमने बात की आज के खाने में प्रॉब्लम क्या कहते हैं, प्रदूषण है हमारे चारों तरफ। हम जो खाना लेते हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ मात्रा में ही सही केमिकल मौजूद होता है, इसलिए एक अच्छे हेल्थ सप्लीमेंट का भी जरूरत पड़ता है। तो जैसा कि हम अभी बात कर रहे थे, ये Atomy Milk Thistle के अर्क से बनाया जाता है। ये एक फूड सप्लीमेंट है। इसकी कुल मात्रा इस एक बॉटल में 120 टेबलेट होते हैं। पर टेबलेट का वजन होता है 0.6 ग्राम और हर टेबलेट में 132 milligram active milk thistle extract होता है। इसमें 295 किलो कैलोरी, हर 100 ग्राम में 295 किलो कैलोरी की ऊर्जा होती है। इसे जो थकान महसूस करते हैं किसी भी वजह से, वो भी इसे ले सकते हैं। मिल्क थिसल एस्टेरसिया में एक कांटेदार पौधा होता है जिसे सिलिबम मेरियनम गार्ड्स या कार्डर्स सिलिबम के नाम से भी जाना जाता है। मिल्क थिसल का जो फल और बीज होता है वो खाने के लायक, खाने के योग्य होता है। और पारंपरिक रूप से बात करें तो मिल्क थिसल का प्रयोग बहुत समय पहले से लीवर की रक्षा के लिए किया जाता था। यूरोप व अन्य देशों में मिल्क थिसल का उपयोग प्राकृतिक रूप से एक प्राकृतिक या नेचुरल हेल्थ प्रोडक्ट के तौर पर किया जाता है, क्योंकि इसमें सिलीमारिन नाम का एक केमिकल होता है जो एंटीऑक्सीडेंट गतिविधियों के लिए प्रसिद्ध है, जो लीवर सेल्स की रक्षा करता है।
और जो सिलीमोरिन है वो चूंकि एक एंटीऑक्सीडेंट है, ये सिर्फ लीवर के लिए ही काम, लीवर सेल्स की ही रक्षा नहीं करता, बल्कि कई जगह पे इसका इस्तेमाल ब्रेन सेल्स की हेल्थ के लिए, की रक्षा के लिए, मतलब जैसे अल्जाइमर्स होता है तो उसमें क्या होता है, ब्रेन सेल्स बहुत तेजी से नष्ट होने लगते हैं। तो ब्रेन सेल्स की रक्षा के लिए, उसे कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए, फिर डायबिटीज से रक्षा के लिए, डायबिटीज से हमारे बॉडी की रक्षा के लिए, यहाँ तक कि इसे कैंसर के खिलाफ हमारे बॉडी में कैंसर विरोधी एक्टिविटी को बढ़ाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और जो मिल्क थिसल का एक्सट्रैक्ट है ये मुख्य रूप से मिल्क थिसल और पर 60 ग्राम में, हर 60 ग्राम में 300 मिलीग्राम सिलीमोरिन से बना होता है। अब सबसे बड़ी बात है कि हमें लीवर के लिए किसी भी हेल्थ सप्लीमेंट की ज़रूरत क्यों है। सिर्फ इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी हेल्थ सप्लीमेंट की ज़रूरत क्यों है हमें लीवर के लिए। हम अच्छा खाना खा रहे हैं, हम रोज घूम रहे हैं, जिम जा रहे हैं, फिर भी हमें लीवर के लिए एक हेल्थ सप्लीमेंट की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? क्योंकि लीवर कैंसर या हाइपोफंक्शन हमारे शरीर द्वारा शायद ही पहचाना जाता है। जब तक कि हमारा लीवर 70% डैमेज नहीं हो जाता है हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, हमें कोई प्रॉब्लम हमारे शरीर में कोई तकलीफ नहीं होती है, जिसकी वजह से हमारा लीवर जब तक 70% डैमेज नहीं हो जाता है हमें कुछ पता नहीं चलता है। इसीलिए समय समय पर लीवर या फिर आपके कंप्लीट बॉडी चेकअप ये ज़रूरी होता है, ताकि हमें पता चले कि हमारे शरीर में प्रॉब्लम कहाँ हो रही है। क्योंकि छोटी मोटी बीमारियां जो सीजनल होती हैं उसको छोड़ करके कोई भी बीमारी आज जो कॉमन है, जो अक्सर सुनी जाती है, वो सभी का शुरुआत बहुत छोटा होता है। अगर उसे समय पर हम पकड़ लें तो शायद हमें कभी कोई प्रॉब्लम ना हो, हम उसका समय पर इलाज कर लें या फिर हम अपने लाइफस्टाइल को सही तरीके से करके हम उसका निदान कर सकते हैं। लेकिन हम जैसा कि यहाँ पर है 70% जब तक डैमेज नहीं हो जाता हमें पता नहीं चलता, क्योंकि हमें कोई तकलीफ नहीं होती। इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ों बीमारियों के लिए होता है कि शुरुआत में हमने ध्यान नहीं दिया होता है, चेकअप नहीं करवाया होता है, और वो जब तक हमें पता चलता है वो बहुत बढ़ चुका होता है और हमारे पास इलाज का कोई रास्ता नहीं बचता है। और दूसरी चीज़ है, एक सर्वे के हिसाब से आज पहले के मुकाबले आज लीवर से संबंधित रोग बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। इससे बीमार होने वाले या पीड़ित लोगों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है। इसीलिए एक हेल्दी फूड, एक हेल्थ सप्लीमेंट आपकी काफी मदद कर सकता है।
अब इसे कौन कौन इस्तेमाल कर सकता है? जिनको भी अपना लीवर हेल्दी रखना है, जो चाहते हैं उनके शरीर में पोषक तत्वों का एक्सट्रैक्शन अच्छे से हो, यानी कि आप जो भी खाते हैं वो आपके शरीर को लगे इस तरीके से, और जो लंबे समय तक काम करते हैं और अक्सर देर रात को खाना खाते हैं, जो अपने बिजी लाइफ के कारण, बिजी लाइफस्टाइल के कारण अपने हेल्थ पे ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, जो चाहते हैं उनका लीवर या उनका मेटाबॉलिज्म अच्छा हो, जो तनाव के कारण थकान महसूस करते हैं, या फिर जो अपनी डेली लाइफ के कारण या ऐसे भी थकान महसूस करते हैं, वो भी ये प्रोडक्ट ले सकते हैं। इसको इस्तेमाल करने के लिए बहुत आसान है। कोई भी एडल्ट, कोई भी वयस्क व्यक्ति दिन में इसे 2 बार खाने के बाद पानी के साथ एक टेबलेट लेना है, एक सुबह एक शाम। आप सुबह नाश्ता करिए, उसके बाद एक टेबलेट ले लीजिए। रात को खाने के बाद एक टेबलेट पानी के साथ इसे लेना है। और इसको इस्तेमाल करने के लिए कुछ सावधानियां हैं। तो सबसे पहली चीज, आप इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से पहले Atomy की वेबसाइट पे जाएं। इस्तेमाल करना ही नहीं, मैं कहूँगा इसे मंगाने से पहले आप Atomy की वेबसाइट पे जाएं, मिल्क थिसल का पेज खोलें, वहां पर इसे आप पढ़ें, इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स यूज हुए हैं, और उसके बाद अगर उसमें से किसी भी इंग्रेडिएंट से आपको पहले से एलर्जी है तो मिल्क थिसल इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से बात कर लें। या तो आप इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल न करें, और अगर आप इसे इस्तेमाल करना ज़रूरी है तो अपने डॉक्टर से बात कर लें। अगर आपको इसको इस्तेमाल करके, हालांकि ये पूरी तरह सुरक्षित है और ये टेस्ट होकर के आया है, लेकिन इसके बावजूद अगर पेट दर्द या डायरिया की समस्या होती है तो इसका इस्तेमाल ना करें। और जो बच्चे दूध पी रहे हैं उनकी माताओं को और गर्भवती महिलाओं को, हालांकि कोई भी हेल्थ सप्लीमेंट डॉक्टर की सलाह से ले जाने के लिए कहा जाता है, लेकिन फिर भी अगर उन्हें लेना है तो इसे डॉक्टर की सलाह ले लें। हालांकि लेना नहीं चाहिए इस पीरियड में, लेकिन अगर उन्हें ये लेने की ज़रूरत होती है तो अपने डॉक्टर से बात कर लें। और Atomy से आप जब भी कोई प्रोडक्ट मंगाते हैं तो उसमें भरपूर आपका एक्सपायरी डेट लंबा होता है। और दूसरी चीज़, Atomy कभी भी आपको प्रोडक्ट स्टॉक करके रखने को नहीं बोलती है, लेकिन इसके बावजूद कभी आपने प्रोडक्ट मंगाया और किसी वजह से आप इस्तेमाल नहीं कर पाए तो एक्सपायरी डेट होने के बाद उसे इस्तेमाल ना करें।
ये था Atomy Milk Thistle. और जैसा कि हमने अभी तक जाना कि Atomy Milk Thistle का इस्तेमाल हमें क्यों करना है, ये हमें किस किस तरीके से मदद कर सकता है, और अगर आप इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक काम करिए, अगर कोई प्रॉब्लम आपको लीवर से संबंधित लगती है तो आज ही जाकर के आप अपना लीवर से संबंधित चेकअप करवाएं। आप देखें कि क्या प्रॉब्लम शुरू हो रही है, उससे संबंधित आप मिल्क थिसल के अलावा और भी कोई चीज़ है तो आप उसके बारे में डॉक्टर से बात करके और अपने अपलाइन से बात करके एक अच्छा हेल्थ सप्लीमेंट फूड इस्तेमाल करना शुरू करें जो आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। अब ये प्रेजेंटेशन खत्म करने से पहले Atomy Milk Thistle के बारे में, इसका जो डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस है 3186 रुपये है, इसका MRP है 3800 रुपये और इस पर PV है 16,000 PV। यानी कि ये प्रोडक्ट आपके हेल्थ के साथ साथ आपके वेल्थ को बढ़ाने में भी काफ़ी कारगर साबित होने वाला है। इसके बारे में आज जो भी हमने जानकारियां आपस में साझा की हैं, इसे आप अपने लोगों के साथ साझा करें और उन्हें भी एक healthy life, healthy plus wealthy life जीने में मदद करें। तो मुझे ध्यानपूर्वक सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि किसी का कोई भी क्वेश्चन है तो वो हैंड रेज करके पूछ सकता है। तो मुझे सुनने के लिए एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।